Hello students, welcome to G1 Classes. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्लाइड फिजिक्स सेकंड, अनुप्रयुक्त भौतिकी सेकंड के बारे में। और अनुप्रयुक्त भौतिकी सेकंड के सेकंड यूनिट है तरंग प्रकाशिकी, उसी के यहाँ पर सारे न्यूमेरिकल्स हम करने वाले हैं। यूनिट फर्स्ट, यूनिट सेकंड के थ्योरी कंप्लीट हमने यहाँ पर कर लिया है। लास्ट वीडियो में यूनिट सेकंड की थ्योरी को हमने कंप्लीट किया था। तो स्टूडेंट्स जो उस वीडियो को नहीं देख पाए हैं वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के एक लिंक दिया हुआ है, वहां पर क्लिक करिएगा और वहां पर आप प्लेलिस्ट पर पहुंचेंगे फिजिक्स की, और वहां फिजिक्स फर्स्ट के थ्योरी और फिजिक्स फर्स्ट के जो यूनिट फर्स्ट है उसके न्यूमेरिकल्स को आप वहां पर देख पाएंगे। और यूनिट सेकंड का जो थ्योरी पोर्शन है उसको कंप्लीट हमने किया हुआ है, वहां पर जाकर के आप देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम वहीं से आगे करेंगे जो यूनिट सेकंड के न्यूमेरिकल्स यहाँ पर हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और न्यूमेरिकल्स को सही तरीके से देखिएगा, क्योंकि न्यूमेरिकल्स में आप काफ़ी ज़्यादा गलती करते हैं, छोटी-छोटी गलती आपका जो है पूरा न्यूमेरिकल्स जो गलत कर सकती है। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। एक बात आपको बता दें कि इस चैनल पर आपको कंप्लीट कोर्स जो आपको दिया जा रहा है और कंप्लीट कोर्स न्यू सिलेबस 2022 के अनुसार ही होगा, टॉपिक वाइज आपको यहाँ पर दिया जाएगा। सभी स्टूडेंट्स जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। यह हमारा पूर्ण विश्वास है कि इस वीडियो के माध्यम से आप अप्लाइड फिजिक्स सेकंड में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। Please support G1 Classes. Video को एक बार लाइक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तरंग प्रकाशिकी न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्यूशन हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछेगा कि फोटोन की तरंग दैर्ध्य हमें दी हुई है कितनी, 6000 एंगस्ट्राम। कितनी है, 6000 एंगस्ट्राम दी हुई है, और ज्ञात करना है आवृत्ति और उसकी ऊर्जा, यानी कि फोटोन है, फोटोन की आवृत्ति और फोटोन की ऊर्जा हमें बतानी है। केवल और केवल तरंग दैर्ध्य दी हुई है और बाद में हमको बता दिया गया है कि प्रकाश की चाल आपको कितनी रखनी है, तीन गुना दस की घात आठ मीटर पर सेकंड रखनी है, और प्लैंक नियतांक आपको six point six into ten to power minus thirty four joule second रखना है। तो चलिए क्वेश्चन का सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फोटोन की तरंग दैर्ध्य हमको दी गई है, यानी कि तरंग दैर्ध्य को हम लिखते हैं लैम्डा से, तो लैम्डा इक्वल टू 6000 एंगस्ट्रॉम हो जाएगा, और 6000 एंगस्ट्रॉम को हम लिखते हैं 6000 गुना दस की घात माइनस दस मीटर, क्योंकि हम जानते हैं कि वन एंगस्ट्रॉम इक्वल टू कितना होता है, दस की घात माइनस दस मीटर होता है। इसको आप याद रखिएगा, ये न्यूमेरिकल वैल्यू है, ये इसको याद रखिए। तो फोटोन की चाल का फॉर्मूला होता है nu equal to, sorry, C equal to nu lambda. तो यहाँ पर न्यू की वैल्यू निकालेंगे तो सी अपॉन लैम्डा हो जाएगा, और न्यू होती है हमारे पास आवृत्ति। तो सी की वैल्यू है तीन गुना दस की घात आठ और लैम्डा की वैल्यू है छह हजार गुना दस की घात माइनस दस, और इक्वल टू में जब हम इसको सॉल्व करेंगे कितना आएगा, पांच गुना दस की घात चौदह हर्ट्ज आएगा। आप इसको हिंदी में अगर लिखना चाहते हैं तो हर्ट्ज को इस तरीके से लिखिएगा, हर्ट्ज को इस तरीके से लिखिएगा, एक बार फिर से हम आपको लिख के दिखा देते हैं, जिनको पता नहीं चला उसको लग जाएगा इस तरीके से। सॉरी, हर्ट्ज को इस तरीके से हिंदी में लिखते हैं और जो इंग्लिश में लिखते हैं उसको हम लिखते हैं कैपिटल एच और जेड से, ठीक है। आप इस तरीके से याद रखिएगा। यूनिट आपको जरूर याद होनी चाहिए, क्योंकि देखो फिजिक्स जो है, फिजिक्स की नींव ही यूनिट से है। यूनिट नहीं होगी तो सारी वैल्यू आपकी इधर उधर हो सकती है। तो चलिएगा अब फोटोन की ऊर्जा के बारे में बात करें तो फोटोन की ऊर्जा का फॉर्मूला होता है equal to H nu. H की वैल्यू आपके पास है six point six into ten power minus के थर्टी फोर और न्यू की वैल्यू आपके पास आई है five into ten to power plus के फोर्टीन। तो यहाँ पर सॉल्व करने पर हमें मिलता है three point three into ten to power minus के नाइनटीन जूल और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो आपसे पूछा था ऊर्जा और आपसे पूछी थी आवृत्ति, और ऊर्जा और आवृत्ति हमारे पास दोनों ही मिल चुकी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे मालूम करेगा कि किसी इलेक्ट्रॉन की चाल दो गुना दस की घात चार मीटर पर सेकंड है, इलेक्ट्रॉन के संबंध डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य की गणना कीजिए, जबकि एम ई यानी कि इलेक्ट्रॉन का मास दिया हुआ है nine point one into ten power minus के थर्टी वन के जी, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दिया गया है इलेक्ट्रॉन की चाल यानी कि वी दिया हुआ है two into ten to power four metre per second और इलेक्ट्रॉन का मास दिया हुआ है nine point one into ten to power minus के थर्टी वन के जी, ठीक है। आपको निकालना है तरंग दैर्ध्य। तरंग दैर्ध्य का फॉर्मूला होता है यानी कि lambda equal to H upon M V, H upon M V होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एच की वैल्यू है six point six into ten to power minus के थर्टी फोर। मैंने इसलिए कहा था आपको याद रखने के लिए क्योंकि यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर एच की वैल्यू दी हुई नहीं है, तो आपको याद रखना है कि जो प्लैंक नियतांक होता है उसकी value six point six into ten to power minus के थर्टी फोर होती है, ठीक। अब यहाँ पर m की वैल्यू दे रखी है nine point one into ten to power minus के थर्टी वन और हमें जो है v की वैल्यू दे रखी है two into ten to power four, ठीक। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने पर हमें मिलता है three point six two into ten to power minus के एट मीटर। तो यहाँ पर आपको सॉल्व ये न्यूमेरिकल का सॉल्यूशन मिल जाता है, आंसर हमारा यहीं पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इजी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, लेकिन आपको सही वे नहीं पता होता है और आप कहीं ना कहीं पर गलती कर जाते हैं, कोई वैल्यू आप गलत रख देते हैं। तो एक बार आप अपने आप से करके देखिएगा, वीडियो को यहीं पर पॉज करके आप अपने आप से करके देखिएगा और आपको आंसर मैच होता है या नहीं, इससे आपकी एक्यूरेसी को जो है बढ़ोतरी मिलेगी। तो चलिए एक्यूरेसी इंक्रीज करिएगा, बस न्यूमेरिकल में आपको एक्यूरेसी इंक्रीज करनी होती है और कुछ भी नहीं होता। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे मालूम करेगा, क्वेश्चन थोड़ा आपको बड़ा दिख रहा होगा लेकिन ज्यादा बड़ा नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। देखिए स्टेप टू स्टेप देखते जाइएगा। वन एम एम दूरी पर स्थित दो समांतर पतली झिर्रियां, दो समांतर पतली झिर्रियां हैं, उनको एक वर्णीय प्रकाश से प्रकाशित किया जाता है।
हंड्रेड सेंटीमीटर दूरी पर स्थित पर्दे पर फ्रिंज प्राप्त होती है, जिसके जिसके मध्य दूरी कितनी है? 0.5 mm है। प्रकाश की तरंग दैर्ध्य ज्ञात करनी है, यानी कि लैम्डा हमें पता चल गया, लैम्डा हमें ज्ञात करना ही है, हमें ये पता चल चुका है। तो डी कितना दिया हुआ है, यानी कि जो पर्दे के मध्य दूरी है वो कितनी है, ज़ीरो पॉइंट सॉरी वो कितनी है, एक एम एम, यानी कि एम एम दूरी स्थिर पर दो समांतर पतली झिर्रियाँ हैं, ठीक है, दो समांतर पतली झिर्रियाँ हैं, उनका कितनी दूरी है, स्मॉल डी एक एम एम, यानी कि एक एम एम को लिख सकते हैं दस की घात माइनस तीन मीटर। कैपिटल डी कितना है, जो हमें दिया हुआ है, 100 सेंटीमीटर दूरी पर स्थित पर्दे पर फ्रिंज प्राप्त होता है, यानी कि पर्दा कितनी दूरी पर है, 100 सेंटीमीटर पर, यानी कि एक मीटर पर है, ठीक है। और डब्ल्यू कितना दिया हुआ है, 0.5 एम एम, यानी कि जो विड्थ है जो वो कितनी है, 0.5 एम एम, यानी कि फ्रिंज के बीच की जो विड्थ है, एक फ्रिंज यहाँ पर, एक फ्रिंज यहाँ पर है, दो फ्रिंज की दूरी कितनी है, 0.5 एम एम, ठीक है। और 0.5 एम एम को जब हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 0.5 into ten to the power minus के थ्री मीटर हो जाएगी। हम जानते हैं कि फ्रिंज की चौड़ाई जो है उसका फॉर्मूला होता है W equal to D lambda upon D. तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, बस इसी के आधार पर आप क्वेश्चन का आंसर निकाल पाओगे। तो देखिए W इक्वल टू दे रखा है 0.5, डी इक्वल टू दे रखा है हमारे पास 1 और 10 की घात माइनस तीन, दस की घात माइनस तीन ये आया था हमारे पास इसको कन्वर्ट करने पर, ठीक है। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो लैम्डा इक्वल टू आ जाएगा हमारे पास five into ten to power minus के seven, five into ten to the power minus के सेवन मीटर। यह हम लिख सकते हैं फाइव हज़ार यानी कि पाँच हज़ार एंगस्ट्रॉम, पाँच हज़ार एंगस्ट्रॉम हम लिख सकते हैं क्योंकि हमारे पास होता है वन एंगस्ट्रॉम इक्वल दस के माइनस दस, तो यहाँ हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने न्यूमेरिकल में एक्यूरेसी बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछने वाला है कि दो प्रकाश तरंगें जिनकी तीव्रताओं का अनुपात नौ अनुपात चार है व्यतिकरण उत्पन्न करती है, दीप्त और अदीप्त फ्रिंजों की तीव्रता का अनुपात ज्ञात कीजिए। एक तो दीप्त फ्रिंज और एक अदीप्त फ्रिंज, दोनों की तीव्रता का अनुपात हमें बताना है। तो देखिएगा I one I to जो हमें दिया हुआ है कि प्रकाश तरंगे हैं, तरंगों के तीव्रता का अनुपात दिया हुआ है I one I two nine upon four, ठीक है। और हम जानते हैं कि हमारे पास एक फॉर्मूला होता है I equal to K A square, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि I one equal to I A one square होता है और यहाँ पर I two equal to A two square होता है। क्यों हमारे पास ये है कि I one upon I two का जो फॉर्मूला होता है वो हमारे पास होता है, देखिएगा A one square upon A two square, इस तरीके से हम यहाँ पर लिखते हैं। तो इसलिए जो जब के इक्वल टू वन होगा तो हमारे पास ये फॉर्मूला बनेगा। तो देखिए यहाँ पर जब फॉर्मूले में रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा नौ बटे चार, तो इनकी कंपेयर करेंगे तो ए इक्वल टू है थ्री, यानी कि हम इसका लिखेंगे तीन के स्क्वायर और अपॉन में दो का स्क्वायर, तो ये इसकी कंपेयर करेंगे तो ए ए टू हो जाएगा दो और ए वन हो जाएगा हमारे पास तीन, ठीक है। तो A one upon A two कितना हो जाएगा थ्री अपॉन टू, तो A one equal to value निकालेंगे तो ए टू जो है थ्री के मल्टीप्लाई में जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा three A two upon two, और ए टू जब हम निकालेंगे तो ये टू ए के मल्टीप्लाई टू के मल्टीप्लाई में जाएगा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर A two equal to two A one upon three, clear.
अब दीप्त फ्रिंज की तीव्रता हम कैसे निकालते हैं, यानी कि दीप्त फ्रिंज की तीव्रता आई मैक्सिमम, यानी कि दीप्त फ्रिंज यानी कि चमकदार जो होगी वो मैक्सिमम होगी, तो A one plus A two का होल स्क्वायर निकालेंगे, तो A two A one plus A two का होल स्क्वायर जब करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ए वन तो ए वन रहेगा, लेकिन ए टू की वैल्यू हमारे पास है two A one upon three, तो इसका होल स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, three A one plus two A one और अपॉन में थ्री इसका होल स्क्वायर। अब यहाँ पर हम करने वाले हैं five A one upon three का होल स्क्वायर, तो फाइव का होल स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा पच्चीस, और ए वन का ए वन स्क्वायर और थ्री का स्क्वायर करेंगे तो हम क्या आ जाएगा नाइन। तो I max यानी कि जो दीप्त फ्रिंज की तीव्रता है वो हमारे पास आ गई पच्चीस बटे नौ ए स्क्वायर। ठीक है, अब अदीप्त फ्रिंज की तीव्रता हम करेंगे तो अदीप्त फ्रिंज की तीव्रता दोनों को घटा करके और उसका जो है हम स्क्वायर निकाल देते हैं, तो A A one minus A two का होल स्क्वायर, तो A one minus two A one upon three का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो three A one minus two A one upon three, तो ए वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर ये हो जाएगा। अब देखिएगा ए वन का स्क्वायर अपॉन में थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, तो ए स्क्वायर अपॉन नाइन हो जाएगा। अब क्या करेंगे, दोनों का अनुपात निकालना है, तो I maximum upon I minimum हो जाएगा, तो पच्चीस ए स्क्वायर अपॉन नाइन और A square upon nine, nine से नाइन कैंसिल हो जाएगा, और ए ये जो हमारे पास A one square A one square है इससे ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कि हमारा ये टोटल कैंसिल हो जाएगा, नीचे बचेगा वन, तो I max upon I minimum बराबर कितना हो जाएगा पच्चीस अपॉन वन। तो I max और आई मिनिमम का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पच्चीस और अनुपात में हो जाएगा वन, ये अनुपात हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, यही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि दो लेंस के संयोजन की फोकस दूरी जो है वो अस्सी सेंटीमीटर है। दो लेंस के संयोजन की फोकस दूरी कितनी है, अस्सी सेंटीमीटर है। यदि एक लेंस की फोकस दूरी बीस सेंटीमीटर है तो दूसरे लेंस की शक्ति ज्ञात कीजिए। हमने बताया था कि जो लेंस के संयोजन का सूत्र होता है वो होता है one upon F equal to one upon F one plus one upon F two. तो कैपिटल एफ दिया हुआ है अस्सी सेंटीमीटर और जो हमारे पास एफ वन दिया हुआ वो है बीस सेंटीमीटर। ठीक है, तो हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे। वैल्यू पुट करने पर हमें क्या मिलेगा, वन अपॉन एफ वन जो है वो आ जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी यहाँ पर, और वन अपॉन एफ जो है वो आ जाएगा वन अपॉन एट्टी। ठीक, वन अपॉन एफ टू हमें निकालना है, तो यहाँ पर जब हम वन एफ टू की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस अस्सी अपॉन थ्री सेंटीमीटर हो जाएगा। अब एफ टू की वैल्यू हमें मिल चुकी है, लेकिन हमें क्या निकालना है, शक्ति निकालनी है, तो P two equal to hundred upon F two. जब हम वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस थ्री पॉइंट सेवन फाइव। और ये होता है पावर को हम लिखते हैं डायोप्टर में, डायोप्टर को कैपिटल डी से लिखते हैं, तो पावर जो होती है हमेशा डायोप्टर में होगी, आप ध्यान रखिएगा। डायोप्टर इक्वल टू होता है वन अपॉन मीटर, ये भी आप याद रखिएगा, वन अपॉन मीटर को हम डायोप्टर बोलते हैं। ठीक है, तो P two equal to minus के three point seven five dioptre answer आ जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरीके से आपके पास फिर से है कि 10 एम mm की एक वस्तु अवतल लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूर दूर मुख्य अक्ष पर रखी हुई है। 30 सेंटीमीटर दूर है, यानी कि दूरी कितनी है, 30 सेंटीमीटर। ठीक है, यानी कि देखिएगा अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए कि जो भी हमारे पास 10 सेंटीमीटर की एक 10 सेंटी 10 एम एम की एक वस्तु अवतल लेंस से 10 एम एम की एक वस्तु है, यानी कि हाइट दी हुई है, वो अवतल लेंस से, देखिए यहाँ पर हम दिखा रहे हैं ये अवतल लेंस है, ये इसका मुख्य अक्ष है। ठीक है, 10 एम एम की वस्तु है, दस एम एम की वस्तु है, वह जो है तीस सेंटीमीटर दूर मुख्य अक्ष पर रखी है। यदि लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है, लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है तो प्रतिबिंब का आकार ज्ञात कीजिए। यानी कि कोई ये वस्तु है, ये है हमारे पास 10 एम एम की, और यहाँ पर अगर कह रहा है कि जो 30 सेंटीमीटर दूर मुख्य अक्ष पर रखी है, मुख्य अक्ष ये है, ठीक है, ये 30 सेंटीमीटर दूरी पर है, यहाँ पर कितने 30 सेंटीमीटर दूरी पर है। यदि लेंस की जो फोकस दूरी है वो कितनी है, 15 सेंटीमीटर हो, लेंस की फोकस दूरी कितनी है, 15 सेंटीमीटर, तो देखिएगा इसकी फोकस दूरी क्या होगी, यहीं पर होगी, तो ये क्या हो जाएगी 15 सेंटीमीटर, इस तरीके से ये हो गया फोकस पॉइंट, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि फॉर्मूला रिलेशन लगाएँगे you, we और एफ में। तो हमने क्या कहा था कि अगर इस बिंदु से इस साइड लेंगे तो माइनस आएगा, इस साइड लेंगे तो प्लस आएगा, और इस ऊपर लेंगे, इससे ऊपर लेंगे तो क्या आएगा प्लस, और इससे नीचे लेंगे तो माइनस। तो देखिएगा वस्तु यहां पर है तो इस अक्ष के ऊपर है, तो हमने क्या लिया H one plus, H one plus लिया। अब यू जो है वो इस साइड है, तो हमने क्या किया माइनस तीस, और एफ यानी कि अवतल लेंस का फोकस दूरी भी इधर ही है, फोकस दूरी भी इधर ही होगी, तो हमने क्या किया माइनस के पंद्रह, ठीक। तो माइनस इसीलिए रखा क्योंकि ये जो है हमारे बाएं ओर है, हमने बताया था, अगर वीडियो आपको आपने देखी हो तो आपको सही तरीके से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब देखिएगा हमारे पास रिलेशन होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U. तो वन अपॉन एफ, एफ की वैल्यू माइनस पंद्रह है, ठीक है, वन अपॉन वी हमें निकालना है, one upon U one upon minus के तीस आ जाएगा क्योंकि यू की वैल्यू माइनस के तीस है, ठीक है। अब चूंकि रेखीय आवर्त जो हमारे पास v है वो आया माइनस दस, तो रेखीय आवर्धन का फॉर्मूला हम लगा देंगे m equal to U V upon U. तो v की वैल्यू कितनी आई माइनस दस सेंटीमीटर, तो माइनस दस सेंटीमीटर अपॉन यू की वैल्यू कितनी है माइनस तीस सेंटीमीटर, तो कितना आएगा वन अपॉन थ्री, यानी कि एम इक्वल टू कितना आ गया रेखीय आवर्धन वन अपॉन थ्री। तो H two upon H one हमारे पास रेखीय आवर्धन एम होता है, तो इसके प्रतिबिंब का आकार हम निकालने के लिए हम क्या करेंगे एच टू इक्वल टू, यानी कि एच वन तो वस्तु का है और एच टू क्या हो जाएगा, एच टू हो जाएगा प्रतिबिंब की ऊंचाई। तो प्रतिबिंब की ऊंचाई कैसे निकालेंगे एम इंटू एच वन से, यानी कि एम यानी कि रेखीय आवर्धन और एच वन जो हो जाएगा वो हो जाएगा वस्तु की ऊंचाई। तो M one sorry M into H one का हम जब हम रखेंगे तो एम के वैल्यू रखेंगे वन अपॉन थ्री, एच की वैल्यू रखेंगे दस, तो हम यहाँ पर वन अपॉन थ्री इंटू दस करेंगे तो दस, दस अपॉन थ्री आ जाएगा और ये आ जाएगा एम एम में, ठीक है। तो आप याद रखिएगा इस तरीके से हम जो है प्रतिबिंब का आकार हम निकालेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शून्य फ्रिंज की तीव्रता आई नॉट है, जब एक स्लिट को ढक दिया जाता है तो तीव्रता आई हो जाती है, तो आई नॉट तथा आई में संबंध स्थापित कीजिए। देखिए किस तरीके से आपको करना है।
एक स्लिट को ढकने पर तीव्रता आई हो जाती है। इसका अर्थ यह है कि प्रत्येक स्लिट से निर्गत प्रकाश तरंग की तीव्रता जो है वो आई है। शून्य फ्रिंज पर्दे के केंद्र पर बनती है, जहाँ दो तरंगों के मध्य कलांतर शून्य है। तो परिणामी तीव्रता के जो समीकरण है वो हमारे पास क्या है, वो हमारे पास है I equal to I one I two plus two I one I two cos phi. तो I one बराबर आई टू बराबर आई रखेंगे और परिणामी तीव्रता जो है वो आई नॉट है और cos phi equal to plus one रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर I naught equal to I one plus sorry I one plus I two कितना हो जाएगा, जो टू आई हो जाएगा, और प्लस में टू और आई इंटू आई ये आई स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हम सॉल्यूशन करके दिखाते हैं, यहाँ पर आई है, यहाँ पर भी आई है और प्लस में टू और यहाँ पर आई स्क्वायर इसका रूट हो जाएगा, तो यहाँ पर इससे ही कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, तो क्या बचेगा यहाँ पर टू आई और टू आई यहाँ पर ये है और टू आई यहाँ पर ये बचेगा, तो कितना हो जाएगा फोर आई। तो I naught equal to four I हमारे पास आ जाएगा, यही आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है कि यंग के प्रयोग में 5000 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य के एक वर्ण्य प्रकाश स्रोत की दो कला संबंध स्लिट मध्य कितनी है, दो एम एम की दूरी है। यदि स्लिट पर यदि स्लिट तथा पर्दा एक दूसरे से कितना एक मीटर की दूरी पर स्थित हो तो ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, फ्रिंज की चौड़ाई और फ्रिंज की कोणीय चौड़ाई हमें निकालनी है। तो इसमें हमें लैम्डा दिया हुआ है 5000 एंगस्ट्रॉम, तो 5000 एंगस्ट्रॉम को 5000 गुना दस की घात माइनस दस मीटर लिखेंगे और d इक्वल टू दो एम एम है तो इसको मीटर में करेंगे तो two into ten to power minus के थ्री मीटर और d दिया हुआ है एक मीटर। ठीक है, तो सबसे पहले फ्रिंज की चौड़ाई हमें पूछी है, तो फ्रिंज की चौड़ाई W इक्वल टू होता है D lambda upon small d, तो कैपिटल डी की वैल्यू कितनी है वन, तो वन इंटू लैम्डा की वैल्यू है पांच हजार गुना दस की घात माइनस दस, ठीक, और अपॉन में स्मॉल डी हो जाएगा two into ten power minus के थ्री। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे हमारे पास आएगा two point five into ten to power minus के फोर मीटर। ठीक है, एक आंसर हमें ये मिल गया। दूसरा हमने पूछा है कि कोणीय चौड़ाई क्या होगी फ्रिंज की, तो कोणीय चौड़ाई का फॉर्मूला हमारे पास है theta equal to lambda upon D, इसको याद रखिएगा theta equal to lambda upon D. तो लैम्डा की वैल्यू है पांच हजार गुना दस की घात माइनस दस और डी की वैल्यू है दो गुना दस की घात माइनस के तीन। ठीक है, आंसर हो जाएगा टू पॉइंट फाइव इंटू दस की घात माइनस के चार। और ये देखिए याद रखिएगा कोणीय चौड़ाई ये होती है, कोण का जो वो होता है रेडियन में होता है, तो मीटर और रेडियन, चौड़ाई मीटर में और कोणीय चौड़ाई जो है उसकी रेडियन में। तो कोण याद रखिएगा कि कहीं पर भी जब यूनिट है तो यूनिट को हम जो है उसकी राशि को देख करके ही करेंगे। ठीक है, तो यूनिट सबसे ज्यादा जरूरी है फिजिक्स के में, यूनिट ही इसकी नींव है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि यंग के एक वर्ण्य प्रकाश व्यतिकरण के प्रयोग में स्लिट तथा पर्दे के मध्य 150 सेंटीमीटर की दूरी है। यदि 10 फ्रिंज के मध्य 1.8 सेंटीमीटर की दूरी हो तथा प्रकाश की तरंग दैर्ध्य 6000 एंगस्ट्रॉम हो तो स्लिट के मध्य की दूरी ज्ञात कीजिए। तो हमें कैपिटल डी दिया हुआ है 150 सेंटीमीटर, कितना है 150 सेंटीमीटर, यानी कि स्लिट और पर्दे के बीच की दूरी कैपिटल डी 150 सेंटीमीटर, तो क्या हो जाएगा 1.50 मीटर। और लैम्डा दिया हुआ है तरंग दैर्ध्य 6000 एंगस्ट्रॉम, तो 6000 गुना दस की घात माइनस के दस हो जाएगा। यदि फ्रिंज की चौड़ाई W हम मान रहे हैं तो 10 फ्रिंज के मध्य की दूरी 1.8 सेंटीमीटर दी हुई है, तो एक फ्रिंज की चौड़ाई कितनी हो जाएगी, जब 10 फ्रिंज के मध्य की दूरी कितनी है, इतनी है, यानी 10 फ्रिंज की चौड़ाई, तो एक फ्रिंज कितनी हो जाएगी, ये वन पॉइंट एट अपॉन आठ, तो कितना हो जाएगा one point eight into ten to power minus के वन सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हो जाएगा one point eight into ten to the power minus के थ्री मीटर, ठीक है, सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट किया। अब हमें पता है कि जो हमारे पास W होता है वो होता है डी लैम्डा अपॉन में डी, यानी कि फ्रिंज की चौड़ाई, तो डी लैम्डा अपॉन डी, तो हमारे पास हो जाएगा ये D equal to D lambda upon W, यानी कि जो स्मॉल डी हमें वो निकालनी है, तो D equal to one point five zero into ten into छः हज़ार गुना दस का माइनस दस, और नीचे आ जाएगा डब्लू, ये कितना था हमारे पास one point eight into ten to power minus के थ्री, तो हमारे पास टोटल आंसर कितना आ जाएगा small D equal to five into ten to power minus के फोर मीटर। और यही हमसे पूछा था कि जो स्लिट के मध्य की दूरी है वो हमें निकालनी है, तो स्मॉल डी इक्वल टू कितना आया हमारे पास पांच गुना दस की घात माइनस चार मीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है छः छः सौ एन एम, छः सौ एन एम तरंग दैर्ध्य का एक वर्णीय प्रकाश एक एम एम चौड़ी स्लिट पर आपतित होता है। विवर्तन दो मीटर दूरी है, ठीक है, विवर्तन दो मीटर दूरी पर रखे पर्दे पर देखा जाता है, दो मीटर दूरी पर है, यानी कि जो हमारे पास कैपिटल डी है वो दो मीटर आ गया। केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर प्रथम निम्निष्ठ के मध्य दूरी ज्ञात कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ऐसे ही क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं और पांच नंबर में ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है। तो देखिए ध्यान से, लैम्डा दिया हुआ है 600 एनएम, लैम्डा दिया हुआ है 600 एनएम, और यहां पर आपको एनएम को क्या करना है, बदलना है। देखिए जहां भी अगर आपको एनएम लिखा हुआ मिले तो ये जो एन है इसको आप 10 की घात माइनस नौ से चेंज करेंगे, ठीक है, 10 की घात माइनस के नौ से, तो छह हजार छह सौ गुना दस की घात माइनस के नौ मीटर। तो d इक्वल टू दिया हुआ वन एम एम, तो वन एम एम को करेंगे दस की घात माइनस के तीन मीटर आएगा, और d इक्वल टू दिया हुआ दो मीटर। तो प्रथम निम्निष्ठ की केंद्रीय उच्चिष्ट के, प्रथम निम्निष्ठ की केंद्रीय उच्चिष्ट के केंद्र से दूरी कितनी है, Y N equal to N D lambda upon D. देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर प्रथम निम्निष्ठ की केंद्रीय उच्चिष्ट के केंद्र से दूरी, इस लाइन को ध्यान से देखिए, इस लाइन को ध्यान से इसलिए देखने को बता रहे हैं कि यहाँ पर ये निम्निष्ठ और उच्चिष्ट में ज्यादा कंफ्यूजन होता है। तो ये फॉर्मूला किसका है ये आप देखिएगा कि प्रथम निम्निष्ठ की केंद्रीय उच्चिष्ट से केंद्र की दूरी y n equal to N D lambda upon D है। तो वाई वन हमें निकालेंगे, तो वाई वन निकालेंगे यानी कि जहां पर एन है वहां पर हम वन रख देंगे, तो वन इंटू टू इंटू छह सौ इंटू कितना हो जाएगा दस की घात माइनस के नौ और अपॉन में एक गुना दस की घात माइनस के तीन, तो हमारे पास आ जाएगा one point two into ten to the power minus के थ्री मीटर। अब केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर के प्रथम निम्निष्ठ के मध्य की दूरी, केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर के प्रथम निम्निष्ठ से मध्य की दूरी कितनी है, two into one point two into ten to power minus के थ्री मीटर, यानी कि उससे दो दोनों तरफ की तो दो गुना कर देंगे तो two point four into ten to power minus के थ्री मीटर। तो मुख्य उच्चिष्ट की जो चौड़ाई है वो दो गुना प्रथम निम्निष्ठ की दूरी होती है। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आपके सामने है कि किसी पारदर्शी माध्यम पर आपतित प्रकाश परावर्तन के पश्चात पूर्ण रूप से ध्रुवित पाया जाता है। माध्यम के लिए ध्रुवण कोण कितना दिया हुआ है, सिक्सटी, सिक्सटी डिग्री है। तो ज्ञात करना है माध्यम का अपवर्तनांक और अपवर्तन कोण। तो आईपी इक्वल टू सिक्सटी दिया हुआ है। बूस्टर का नियम हम इसमें लगाएंगे। बूस्टर का नियम क्या कहता है? बूस्टर का नियम कहता है कि म्यू इक्वल टू होता है टेन आईपी, और आईपी कितना है सिक्सटी, तो टेन सिक्सटी की वैल्यू हमें पता है, सभी जानते हैं कि ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म, ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल से रूट थ्री होता है, और रूट थ्री की वैल्यू आप निकालें कैल्सी से तो one point seven three two answer आ जाएगा। ठीक है, अब दूसरा हमसे पूछा है कि अपवर्तन कोण, अपवर्तन कोण होता है आर, तो परावर्तन किरण के ध्रुवित होने पर जो अपवर्तन कोण इस तरीके से फॉर्मूला होता है, तो IP plus R equal to होता है 90। टोटल कुल मिलाकर के आईपी प्लस आर का जो योग होता है वो होता है 90 डिग्री। तो अपवर्तन कोण हम इसमें से आर निकालेंगे तो 90 माइनस आईपी, तो 90 माइनस सिक्सटी हो जाएगा 30। तो जो हमारे पास अपवर्तन कोण है वो आर कितना हो जाएगा 30 डिग्री। इस तरीके से हम निकालेंगे। ठीक है, अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, आपसे ये पूछ सकता है कि आई नॉट तीव्रता का ध्रुवित प्रकाश, पोलराइड से क्वेश्चन है, पोलराइड का क्वेश्चन आता ही है, इसको ध्यान से देखिएगा। और छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एकदम आपसे हो जाएगा, तीन नंबर पांच नंबर में आपसे पूछा जाता है। और छोटा सा क्वेश्चन है, एकदम आप दो मिनट में करके आप जो है न्यूमेरिकल से पांच नंबर तीन नंबर ला सकते हैं। तो आई नॉट तीव्रता का ध्रुवित प्रकाश एक पोलराइड पर पड़ता है, आई नॉट तीव्रता का ध्रुवित प्रकाश एक पोलराइड पर पड़ता है जिसकी परिगमन जिसकी परिगमन अक्ष आपातिक कंपनों से 30 डिग्री कोण बनाती है। तो पोलराइड से निर्गत प्रकाश की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि थीटा इक्वल टू 30 डिग्री, अतः मेलस के नियम से निर्गत प्रकाश की तीव्रता हम निकालेंगे तो I equal to हमारे पास आ जाएगा I equal to I naught cos square theta और आई नॉट हमारे पास ऐसे ही रहेगा और कॉस स्क्वायर थीटा थीटा की जगह पर हम रखेंगे थर्टी तो हमारे पास आ जाएगा I naught into root three upon two क्योंकि कॉस थर्टी का मान होता है ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल से रूट थ्री बाई टू और रूट थ्री बाई टू को हम लिखेंगे थ्री बाई फोर तो कितना आ जाएगा I equal to three I naught upon four यही हमारा आंसर होगा। तो ये निर्गत प्रकाश की तीव्रता पोलराइड से हम निकाल सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, किसी पारदर्शी माध्यम पर आपतित प्रकाश परावर्तन के पश्चात पूर्ण रूप से ध्रुवित पाया जाता है। तो माध्यम के लिए ध्रुवण कोण कितना है? 60 डिग्री। ज्ञात कीजिए माध्यम का अपवर्तनांक और अपवर्तन कोण। तो देखिएगा आईपी इक्वल टू सिक्सटी है, बूस्टर के नियम से हम इसको निकाल चुके हैं, ठीक है, हम इसको निकाल चुके हैं तो इसलिए हम इसको नहीं देखते हैं, आगे चलते हैं। इस ये आपको हमने बता दिया है। अब देखिए दो पोलराइड हैं, उनके अक्ष एक दूसरे से 30 डिग्री कोण पर है, तो दूसरे पोलराइड से निकलने वाले प्रकाश की तीव्रता पहले पोलराइड पर आपतित प्रकाश की तीव्रता की कितने प्रतिशत होगी, ये आपको क्वेश्चन करना है। तो देखिए माना हमने पहले पोलराइड पर आपतित अध्रुवित प्रकाश की तीव्रता आई नॉट है, तो मेलस का नियम जो क्या कहता है कि पोलराइड से निर्गत प्रकाश की तीव्रता सदैव जो है वो आधी हो जाती है, यानी कि पहले पोलराइड से निर्गत प्रकाश की तीव्रता जब दूसरे पर पड़ेगी तो वह जो है उसकी आधी हो जाएगी। तो I one equal to I naught cos square theta, तो आई नॉट अपॉन टू हो जाएगा। तो यहाँ पर आई नॉट अपॉन टू तीव्रता का प्रकाश दूसरे पोलराइड पर आपतित होता है, ठीक है, तो इसलिए दूसरे पोलराइड से निर्गत प्रकाश की जो तीव्रता होगी आई टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, I one cos square theta, और I one कितना है, I naught upon two cos square thirty हो जाएगा। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा three I naught upon eight, और यहाँ पर निर्गत प्रकाश की तीव्रता जब हम निकालेंगे प्रतिशत में तो I two upon I naught करने के बाद उसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आई टू की वैल्यू हमारे पास है three I naught upon eight और अपॉन में आई नॉट है तो आई नॉट से आई नॉट कैंसिल आउट हो जाएगा और गुणा में हमारे पास हंड्रेड रहेगा। तो हम क्या करेंगे, three upon eight into hundred ये आएगा और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। कितना आएगा, thirty seven five thirty seven point seven five percent आएगा, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है कि आई नॉट तीव्रता का ध्रुवित प्रकाश एक पोलराइड पर पड़ता है जिसकी परिगमन अक्ष आपाती कंपनों से 30 डिग्री का कोण बनाती है, पोलराइड के निर्गत प्रकाश की तीव्रता ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन 2012 में आया हुआ है और 2017 में भी ये क्वेश्चन आया था। तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा और ये क्वेश्चन हमने अभी कराया है। तो यहाँ पर थीटा इक्वल टू कितना दिया हुआ है, 30 डिग्री। तो मेलस का नियम क्या कहता है कि निर्गत प्रकाश की जो तीव्रता होती है वो क्या होती है, पहले पोलराइड की आधी हो जाती है। तो यहाँ पर I equal to I naught cos square theta, तो I naught into cos square theta और थीटा की वैल्यू है 30 डिग्री, तो हमारे पास आ जाएगा three I naught upon four. यही हमारा आंसर होगा।
तो ये थे यूनिट सेकंड तरंग प्रकाशिकी के सभी न्यूमेरिकल्स के सॉल्यूशन। इन न्यूमेरिकल्स को आप कर लीजिएगा, इनसे बाहर कभी आपसे पूछा नहीं जाएगा। आपको केवल इस तरीके से पूछा जा सकता है कि आपके जो पैटर्न है वो तो सेम रख दे और जो इनकी डिजिट है, जैसे 30 डिग्री कोण दिया हुआ है तो उसके पास उसका जो है 60 कर दे, 35 कर दे। जो वैल्यू आपकी 3.75 दी हुई है उसका वैल्यू आप 5.67 कुछ भी कर सकता है। तो आपको वैल्यू यानी कि डिजिट वैल्यू बदल सकता है, लेकिन आपका पैटर्न और उसका पूछने का जो तरीका है वो सेम रहेगा। तो इसलिए इनको आप सही तरीके से तैयारी कीजिएगा, इनसे बाहर आपका कहीं पर भी क्वेश्चन जाने वाला नहीं है। तो स्टूडेंट्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, एक लाइक वीडियो को जरूर कर दीजिए और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैसे ही वीडियो हम यहाँ पर प्रोवाइड कराते हैं आपको तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और आप जो है सबसे पहले वीडियो को देख पाओगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।